गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम एक नए वीडियो के साथ हाजिर हैं। इस वीडियो में हम अशोक मौर्य का बौद्ध धर्म एवं उसकी परराष्ट्र नीति के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, पहले वाले वीडियो में हमने अशोक का साम्राज्य विस्तार, उसका प्रारंभिक जीवन, उसकी मृत्यु और उन उसका उसकी उपलब्धियों के बारे में पढ़ा। आज हम उसके बौद्ध धर्म, उसके धर्म, बौद्ध धर्म के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, पढ़ते हैं। अशोक मौर्य का बौद्ध धर्म। अशोक अपने शासनकाल के प्रारंभिक वर्षों में ब्राह्मण धर्म का अनुयायी था, ठीक है ना। तो अशोक है वह अपने शासनकाल के प्रारंभिक वर्षों में ब्राह्मण धर्म का अनुयायी था, बाद में वह बौद्ध धर्म का अनुयायी होता है। राजतरंगिणी के आधार पर यह कहा जा सकता है कि वह भगवान शिव का उपासक था। अन्य हिंदू शासकों की भांति वह अपने रिक्त समय में विहार यात्राओं पर निकलता था, जहां मृगया में विशेष रुचि लेता था। अपनी प्रजा के मनोरंजन हेतु वह विभिन्न प्रकार की गोष्ठियों एवं प्रतिभोजों का भी आयोजन करता था, जिसमें मांस मांस आदि बड़े चाव से खाए जाते थे। इसके लिए राजकीय पाकशाला में हजारों पशु पक्षी प्रतिदिन मारे जाते थे। सिंहली अनुस्मृतियों दीपवंश महावंश के अनुसार अशोक को उसके शासन के चौथे वर्ष निग्रोध नामक सात वर्षीय भिक्षु ने बौद्ध धर्म में दीक्षित किया था। तत्पश्चात मोगलीपुत्तिस के प्रभाव से वह पूर्ण रूपेण बौद्ध बन गया था। दिव्यावदान अशोक को बौद्ध धर्म में दीक्षित करने का श्रेय उपगुप्त नामक बौद्ध भिक्षु को प्रदान करते हैं, ठीक है ना। तो देखिएगा, अलग अलग जो ग्रंथ हैं वो अलग अलग अपने मत देते हैं कि भाई जो अशोक मौर्य है वह किस प्रकार से उसका धर्म था, ठीक है। अशोक के अभिलेख बौद्ध परंपराओं के विपरीत उसके बौद्ध होने का संबंध कलिंग युद्ध से जोड़ते हैं। अशोक अपने तेरहवें शिलालेख में, जिसमें कलिंग युद्ध की घटनाओं का वर्णन है, ये घोषणा करता है कि इसके बाद देवताओं का प्रिय धम्म की सोत्साह परिरक्षा, सोत्साह अभिलाषा एवं सोत्साह शिक्षा करता है। कलिंग युद्ध उसके अभिषेक के आठवें वर्ष की घटना है, ठीक है। ये क्वेश्चन कई बार पूछते हैं कि कलिंग युद्ध है वह अशोक के कौन से राज्याभिषेक के समय घटा था, वह था आठवां वर्ष। कौन से राज्याभिषेक के कौन से वर्ष में घटा था? आठवें वर्ष में। अतः यह कहा जा सकता है कि इसी वर्ष अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था। संभव है उसका झुकाव कुछ पहले से ही इस धर्म की ओर रहा हो तथा इस युद्ध के बाद उसने पूर्ण रूपेण पूर्ण रूप से बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया हो। प्रथम शिलालेख से ज्ञात होता है कि बौद्ध धर्म ग्रहण करने के ढाई वर्ष तक वह साधारण उपासक था।
इसके बाद एक वर्ष तक वह संघ के साथ रहा तथा उसने इस धर्म की उन्नति के लिए इतनी अधिक कर्मठता दिखाई कि उसे धर्म की वृद्धि पर स्वयं आश्चर्य हुआ। वह दावा करने लगा कि धर्म की इतनी उन्नति इसके पहले कभी नहीं हुई। ठीक है, कुछ विद्वानों ने संघ में शरण शरण लेने का अर्थ यह लगाया कि अशोक भिक्षु वस्त्र धारण कर संघ में प्रवेश कर गया तथा वह संघ एवं राज्य दोनों का प्रधान बन गया। अशोक के सार्वजनिक रूप से अपने को संघ का अनुयायी घोषित कर दिया तथा संघ की सीधी सेवा करने का व्रत लिया। अपने इस नवीन मत परिवर्तन की सूचना देने के लिए उसने अपने अभिषेक के दसवें वर्ष संबोधि, जो बोधगया में है, उसकी यात्रा की। तो मौर्य शासक अशोक ने बोधगया की यात्रा कब की? वह की अपने राज्य अभिषेक के दसवें वर्ष में, ठीक है। बौद्ध धर्म ग्रहण कर लेने के बाद अशोक के जीवन में अनेक परिवर्तन आए, जो इस प्रकार से हैं। अशोक ने अहिंसा तथा सदाचार पर चलना प्रारंभ कर दिया। अशोक ने मांस भक्षण त्याग किया तथा राजकीय भोजालयों में मारे जाने वाले पशुओं की संख्या कम कर दी गई। आखेट तथा विहार यात्राएं रोक दी गई और उनके स्थान पर धर्म यात्राओं का प्रारंभ हुआ। इन धार्मिक यात्राओं के दौरान वह देश के विभिन्न भागों के लोगों से मिला तथा उन्हें धर्म के विषय में बताया। अशोक महात्मा बुद्ध के चरण चिन्हों से पवित्र हुए स्थानों में गया तथा उनकी पूजा की। महात्मा बुद्ध का जीवन परिचय हमने पहले पढ़ा हुआ है, वहां पर देखिएगा। अशोक ने सर्वप्रथम बोध गया की यात्रा की। इसके बाद अपने राज्याभिषेक के बीसवें वर्ष वह लुम्बिनी ग्राम में गया। उसने वहां पत्थर की सुदृढ़ दीवार बनवाई तथा शिला स्तंभ खड़ा किया। चूंकि वहां भगवान बुद्ध का जन्म हुआ था, अतः लुम्बिनी ग्राम करमुक्त घोषित किया गया तथा केवल एक बटा आठ भाग लेने की घोषणा की गई। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बातें हैं, देखिएगा ढंग से। अशोक ने नेपाल की तराई में स्थित निगलीवा में कनक मुनि, जो एक पौराणिक बुद्ध थे, के स्तूप को संवर्धित एवं द्विगुणित करवाया। अशोक को चौरासी हजार स्तूपों के निर्माता के रूप में स्मरण किया जाता है। अशोक के अभिलेख इस बात के स्पष्ट प्रमाण प्रस्तुत करते हैं कि वह बौद्ध मतानुयायी था, अतः अब किसी को उसके बौद्ध होने में संदेह करने की जरूरत नहीं है। अशोक को बौद्ध धर्मावलंबी बनाने वाला ठो, सबसे ठोस प्रमाण उसका भाब्रू, जो बैराठ राजस्थान से प्राप्त लघु शिलालेख है, जिसमें अशोक के स्पष्टतः बुद्ध धर्म संघ का अभिवादन करता है। इस लेख के सांप्रदायिक स्वरूप के विषय में संदेह नहीं किया जा सकता।
उसे बौद्ध सिद्ध करने वाला दूसरा अभिलेख उसका शासनादेश है, जो सारनाथ, सांची, कौशाम्बी के लघु स्तंभों पर उत्कीर्ण मिलता है। इसमें अशोक बौद्ध धर्म के रक्षक के रूप में हमारे सामने आता है। सांची के लघु स्तंभ लेख में वह बौद्ध संघ में फूट डालने वाले भिक्षुओं तथा भिक्षुणियों को चेतावनी देता है। जो कोई भिक्षु या भिक्षुणी संघ को भंग करेगा, वह श्वेत वस्त्र पहनाकर अयोग्य स्थान पर रखा जाएगा। इस प्रकार यह आदेश भिक्षु संघ और भिक्षुणी संघ में सूचित किया जाना चाहिए, क्योंकि मेरी इच्छा है कि संघ समग्र होकर चिरस्थायी हो जाए। इसके अतिरिक्त किसी भी धार्मिक अथवा लौकिक ग्रंथ से अशोक का किसी बौद्धेतर धर्म से संबंधित होना सूचित नहीं होता। अशोक आजीवक उपासक ही रहा और वह भिक्षु अथवा संघाध्यक्ष कभी नहीं बना। संघ भेद करने, रोकने का आदेश भी उसने राजा की हैसियत से ही दिया था। इस समय बौद्ध संघ में कुछ ऐसे अवांछनीय तत्व प्रविष्ट हो गए थे जिनसे संघ की व्यवस्था गड़बड़ हो रही थी। संघ की कार्यवाही को सुचारू रूप से चलाने के लिए इन तत्वों का निष्कासन आवश्यक था। महावंश से ज्ञात होता है कि अपने अभिषेक के अठारहवें वर्ष अशोक ने लंका के राजा के पास भेजे थे। ठीक है, अब अगला आता है मौर्य सम्राट अशोक की परराष्ट्र नीति कैसी थी। तो अशोक की धम्म नीति ने उसकी परराष्ट्र नीति को भी प्रभावित किया तथा अशोक ने अपने पड़ोसियों के साथ शांति एवं सहअस्तित्व के सिद्धांतों के आधार पर अपने संबंध स्थापित किए। अशोक विदेशी राज्यों के साथ संबंधों के महत्व से भली भांति परिचित था। साम्राज्य के पश्चिमी तथा दक्षिणी सीमा पर स्थित राज्यों के साथ उसने राजनयिक एवं मैत्री संबंध स्थापित किए। चंद्रगुप्त के समय में सेल्युकस तथा मौर्य राजवंशों के बीच मैत्री संबंध था और दूतों का आदान प्रदान होता था। यह परंपरा बिन्दुसार के समय में भी बनी रही। हमें पता है कि मिस्री नरेश टालेमी फिलाडेल्फस ने, जो अशोक का समकालीन था, उसके दरबार में अपना राजदूत भेजा था। अशोक के तेरहवें शिलालेख से पता चलता है कि उसने पांच यवन राज्यों में अपने धर्म प्रचारक भेजे थे। इनका मुख्य उद्देश्य सम्राट की धम्म नीति के बारे में वहां के लोगों को बताना था। यवन राज्यों में उसके प्रचारकों को कुछ सफलता मिली। अपने दूसरे शिलालेख में अशोक ये बताता है कि उसने इन राज्यों में मनुष्यों तथा पशुओं के लिए अलग-अलग चिकित्सा की व्यवस्था कराई थी।
दक्षिणी सीमा पर स्थित चार तमिल राज्यों में भी उसने अपने धर्म प्रचारक भेजे थे, जो इस प्रकार से है: चोल, पाण्ड्य, सतियपुत्त तथा केरलपुत्त, ताम्रपर्णि अथवा लंका। चीनी यात्री ह्वेनसांग हमें बताता है कि उसने चोल तथा पाण्ड्य राज्यों में अशोक द्वारा निर्मित एक एक स्तूप देखे थे। इससे प्रकट होता है कि अशोक के प्रचारक दक्षिणी राज्यों में गए थे। एक तमिल परंपरा से पता चलता है कि दक्षिण में लिपि का प्रचार उन विदेशियों द्वारा किया गया जो पाषाण लेखों के निर्माता थे। एक पल्लव लेख से पता चलता है कि वहां का शासक अशोक वर्मन था। लंका के शासक तिस्स ने बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया। दूसरे पृथक कलिंग लेख में अशोक अपने पड़ोसी राज्यों के प्रति अपने विचारों को इस प्रकार व्यक्त करता है, उन्हें मुझसे डर, डरना नहीं चाहिए, वे मुझ पर विश्वास करें, उनको मुझसे सुख मिलेगा, दुख नहीं। उन्हें यह भी समझ लेना चाहिए कि राजा यथासंभव उन्हें क्षमा करेगा। उन्हें मेरे कहने से धर्म का अनुसरण करना चाहिए, जिससे इस लोक तथा परलोक का लाभ प्राप्त हो। इन पंक्तियों से स्पष्ट है कि अशोक अपने पड़ोसी राज्यों के साथ शांति, सहिष्णुता एवं बंधुत्व के आधार पर मधुर संबंध बनाए रखने को उत्सुक था और उसे इसमें सफलता भी प्राप्त हुई। तो ये थी अशोक मौर्य की परराष्ट्र नीति। ठीक है, हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।